तो यह कैसी रही कल की जीत, दू में से दो हो गए जीत, अब यह बात करेंगे कल के मैच की उसमें भी जिता देंगे पैसा ही पैसा, जो की खिला जाएगा राजस्तान वरसे चिन्ने की बीच में, और कौन जीतेगा कौन आरेगा इस पे भी होगी चड़्चा, पताऊंगा बि यह वीडियो देगना पूरी, लाश्ट में ही पता चालेगा की जीतेगा कौन और हारेगा कौन, और यह पैसे बनेंगे पूरे-पूरे, तो आईए मिलते हैं वेलकम बैक टू माइ चैनल, तो दोस्तों जो पहली नियूज निकल कहा रही होगा यह खलक है मैच की, जैसे कि आप सो को पता ही है कि मॉंबाई ने जो है कल मैच जीत लिया है, बहुत ही जबरदस मैस था, एक बार फिट से लो स्कोरिंग मैस था, इसको मॉंबाई ने एक तरफा तो नहीं कह सकते, अब लास्ट में जैसे ही वाटनर का विकट जो गेर भार ही, इस बार हो रहा है, आईपिल में, जैसी वाटनर का विकट गिरा, उसके बास से पूरा मैस बिलकुली बलट गया, और एक बार फिर से, इस एसको हार का मूँ देखना पड़ा दोस्तों तो वहाँ पे मुंबई ने कल रिष्टर कर लिए अपनी 13 रन से ये तूसरी जीत इस IPL की तो ये थी दोस्तो आज की पहली नियूज तो दूसरी नियूज निकल के आ रही है वो आ रही है पोलाड की तरप से तो दोस्तो पोलाड के लिए कप्तान रोहिस्त सर्मा ने तोड़ ने दो छक्के मारे हैं उसी का जो है थोड़ा सा डिफ्रेंस जो इस मैच पर देखने को मिला क्योंकि बारा या तैरा रन से ये मुंबई इनियस कल जीती है और वो जो दो छक्के से वही मैं क्या हूं कि एक बहुत ही जो है मेजर रोल प्ले कर गए कल के मैच में तो उसी के चलते जो है जो है जो का है कि पोलाड ने जो है ऐसा कानदा काहीं पार कर चुके और एक वो उनके बहुत ही एक बहुत ही ज्यादा इंपोर्डेंट प्लेयर है मुंबई के तो यह है वो कमाल के यह तो मानना पड़ेगा तो तीसरी नियूज आ रही है राजस्तान रोयल्स क तो यह तो आप बहुत ही जो है बहुत ही तगड़ा जटका लग चुका है राजस्तान की टीम को बहुत ही जटक एक अच्छे ओल राउंडर जो कि उनको मदद करते थे बैटिंग में और जहां तक की है कि जब जब पर दी तो बॉलिंग भी वो करते थे पर उनके हो गया हा इस्तान रोयल्स की जिस पे जो है दोस्तों नाम लिखा है उनके फादर का जिनकी देथ हो चुकि है पिछले ही साल दिसंबर में तो यह बहुत ही अच्छा गैस्चर था अगर उमीद तो नहीं है वैसे 90% तो मुझे लगता नहीं है कि आब वह वापिसी कर पाएंगे बैश इस साल काई पर यही हो चुका है खतम दोस्तों जो है चोति निउस जो निकल के आरी है वह रही डेविड वर्नर की तरफ से दोस्तों डेविड वर्नर ने परर० बैटिसे कह दिया है कि विलमसं वह अगले मैच बिलकूल ही हो जाएंगे एवलेल जो की हर बार से होता ओक आ और्डर में एक अच्छा संतुलन देते हैं पर हर बार ही एसारेज उनकी चूक कर देती है उनको बार-बार दो-तीन मैच के बाद ही उनने ऐसा ऐसास होता है कि विलियमस उनको भाई यह टीम में रखना ही चाहिए तो यह थी दोस्तो आज की चौथी न्यूज और दोस्तो जो तो एसारेज की प्लेइंग 11 थी उसमें जो है तीन ऐसे नाम थे जो कि अनकैप प्लेयर थे और उन तीनों को ही थोड़ा इतना जादा एक्सपीरियंस नहीं था पर उने खिला दिया मिडिल ओर में जो की एक बहुत ही बड़ा डिसद्वांटेज हो गया एसारेज को क्योंक इतना जादा खास एक्सपीरियंस नहीं है और वो मिडिल ओर्डर समा ले हैं इंटरनेशनल प्लेयर के सामने तो कही ना कई टीम जो है जीतना डिजर्व नहीं करती ही तो आप भी यह कर्मेंट करके बताना कि क्या है यह सही था या कला है तो दोस्तो यह थी आज की टॉप आजी तो एक पार फिर से स्वागत है आपको और एक पार फिर से जीतने वाद है हम कल का मैच कल दोस्तो मैच खिला जाएगा राज़स्तान वरसिस चीन नहीं सूपर खिंस तो यह जहां दोनों ही टीम है जीत के तो यह मेरे को जहां तक लगता है कि कौन जीतेगा और कौन नारेगा यह मैं बताऊंगा आपको पर उससे पहले बात कर लेते हैं कि मैच ग्राउंड की तो भाईया मैच होगा एक बार से फिर से मुंबई के ग्राउंड पर मुंबई का ग्राउंड बोले तो बिल्कुल रनों की होने वाली बड़ सा तराजस्तान के बास जाद दमदार ह प्रिटर्स हैं तो वही है बाईया चैन्ने के पास भी तगड़े ही एक्सपीरियंस के साथ अच्छे ही प्लेयर है सुर्य से नहीं ने जहां एक बार फिर से फॉन दिखाई है लाश्ट मैच में तो लगता है कि चैन्ने का प्लटा भी थोड़ा सबारी होने वाला है मुंब तो यह मैच है ग्राउंड होगा एक बार से फिर से छोटा प्योचो की बिल्कुल सपार्ट रन हो की होने वाली पर साथ यहां पर तो उस तो कर जाएगा टॉस जो है बहुत जाएगा मैटर तो टॉसरी बात अगर यहां पर टॉस कोई भी टीम हारती है तो तुम्हें स्कोर को ले जाए 200 प्लस तो दोस्तो यहां पर जो मैं आपको बता दूँ अब सबसे पहले जो प्लेइंग 11 होगी राजस्तान की वैसे तो दोनों इटीम में चीत के आ रही है तो चेंज जाद आपको देखने को नहीं मिलेंगे पर राजस्तान की जो टीम होगी मैंसे देखने को मिलेगा तो दोस्तो इस मैच में मैं जो जा रहा हूं मुझे जो लगता है कि जीतेगा वान वो होगा इस बार चेंड नहीं सूपर किंग्स थोड़ा सा एक्स्पीरियंच मुझे लगता है कि माही बाई यहां पर जरूर दिखाएंगे और मुझे लगता है कि पिछले मैंच में जिस तरह की तीपक चेहर ने गेंबाज की है वो इस कारना में कोई बार फिट से दोरा सकते हैं नहीं गेंबाज के नहीं बॉल से हो गए जबर दस गेंबाज तो राजस्तान को उनसे पार पानी पड़ेगी तो दोस्तों मेरा जो प्रेडिक्शन होगा वो अचे नहीं के साथ और आप भी कमेंट वेर के जबर बताना कि आपको कहा लगता कौन जीते का कौन आरेका दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही और अगर आप यहां तक आहीं चुके हो तो यह सब्सक्राइब करीदे ना तम बेलते हैं अगली वीडियो में झाल यहां थड़ का अपको का रहां थाष्या थाफ लिए बताना हैं जीते हैं आपके हो यहां पाल आप जिए तक टिए और लिफग ज तकी दोस्तों आपको ढगर देना हैं वाली उपको झाल